सुप्रभात बच्चों, मैं आपके हिंदी विषय की टीचर SushmaSolanki sunitaglobalschool से आपका स्वागत है मेरी क्लास में। कक्षा 6 जिसके पाठ्य पुस्तक है वसंत भाग 1। पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था चैप्टर 15 पार्ट 15, जिसका नाम था नौकर। पाठ में हमने जाना कि गांधी जी किस तरह अपना कार्य हमेशा स्वयं करते थे, खुद करते थे, वह किसी की मदद नहीं लेते थे और दूसरों को भी यही सीख देते थे कि हम अपना कार्य स्वयं ही करें, खुद ही करें, और वह श्रमदान भी करते थे। उन्होंने अपना कार्य अपने आप करने पर को ज्यादा महत्व दिया। अब हम बढ़ते हैं प्रश्न अभ्यास की तरफ। तो बच्चों, पहला प्रश्न है निबंध से उसका पहला प्रश्न, पाठ 15 जिसका नाम है नौकर, प्रश्न अभ्यास जिसमें निबंध से उसका पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने कौन सा काम करवाया और क्यों? क्या पूछा है? गांधी जी आश्रम में रहते थे ना, आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने कौन सा काम करवाया और क्यों? तो उत्तर मैं आपको बता रही हूँ, स्क्रीन पे है। आश्रम में कॉलेज के छात्रों ने गांधी जी से गेहूं बीनने का काम करवाया, यानी आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने गेहूं बीनने यानी गेहूं को साफ करने का काम करवाया। उन्हें अपने अंग्रेजी ज्ञान पर बड़ा गर्व था। किनको? कॉलेज के छात्रों को। बातचीत के अंत में उन्होंने गांधी जी से कोई कार्य मांगा। छात्रों ने गांधी जी से बोला कि हमें कोई कार्य दीजिए, हम उनके करेंगे, आपका कोई कार्य हो तो। क्योंकि उन्हें लगा कि वे पढ़ने लिखने से संबंधित कार्य देंगे। क्यों? उनको, छात्रों को ऐसा लगा कि हमें ये पढ़ने लिखने से संबंधित कार्य देंगे, परंतु गांधी जी ने उनकी मंशा को भांपते हुए उन्हें गेहूं बीनने का कार्य सौंप दिया। मंशा, उनके मन की इच्छा को उन्होंने भांप लिया, जान लिया और उन्होंने उनको गेहूं साफ करने का कार्य दे दिया। ये कार्य उनको सौंप दिया। आंसर, प्रश्न एक बार मैं फिर से पढ़ रही हूँ, आप ध्यान देना। आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने कौन सा काम करवाया और क्यों?
कौन सा काम करवाया? आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने गेहूं बीनने का काम करवाया, गेहूं साफ करने का काम करवाया। क्यों करवाया? क्योंकि उन्हें अपने अंग्रेजी ज्ञान पर बड़ा गर्व था, किनको? छात्रों को। और बातचीत के दौरान उन्होंने गांधी जी से कहा कि आपका कोई कार्य हो, कोई काम हो तो हमें बताइए, हम करेंगे। गांधी जी को लगा कि उन्हें पढ़ने लिखने से संबंधित कार्य, उनको लगा बच्चों को, छात्रों को, कि ये पढ़ने लिखने से संबंधित कार्य देंगे हमें, परंतु गांधी जी ने तो उनकी इच्छा को भांप लिया, उनके मन की इच्छा को उन्होंने पहचान लिया, जान गए वो, और उन्होंने उनको गेहूं साफ करने का कार्य सौंप दिया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 2। प्रश्न 2 पढ़ रही हूं मैं। आश्रम में गांधी कई ऐसे भी काम करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते थे। पाठ से 3 ऐसे प्रसंगों को अपने अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण हो। गांधी जी आश्रम में कई ऐसे काम करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते थे। पाठ से ऐसे 3 प्रसंगों को अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण हो। उत्तर में गांधी जी तो बहुत काम करते थे आश्रम में, जो नौकर करते थे आमतौर पर काम डेली, उस तरह का काम भी गांधी जी करते थे। तो इस पाठ से हमें 3 प्रसंगों को बताना है जिसमें गांधी जी काम कर रहे हैं जो आम तौर पर नौकर चाकर करते हैं। तो उत्तर है, पहला प्रसंग, जब वे बैरिस्ट्री से हजारों रुपए कमाते थे उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह खुद चक्की का आटा पीसा करते थे। बैरिस्ट्री से उन्होंने बैरिस्ट्री कर रखी थी तो उनकी सैलरी बहुत थी, हजारों रुपए उनकी कमाई थी, फिर भी वे सुबह सुबह रोज उठ के चक्की का कभी महीन बारीक आटा, कभी मोटा आटा, जैसी आवश्यकता हो वैसा आवश्यकता के अनुसार आटा पीसा करते थे। पहला प्रसंग तो ये है। सेकंड नंबर 2, आश्रम में वे सब्जियां छीलने का भी काम करते थे। सब्जियां छीलना भी उनको आता था, रसोई का काम भी वे बखूबी अच्छे ढंग से करते थे। फिर नंबर 3 प्रसंग, 3 नंबर, आश्रम के नियमानुसार सभी लोगों को मिल बांटकर बर्तन साफ करना पड़ता था। एक बार उन्होंने बर्तनों की सफाई खुद की, बड़े बड़े भगोने वगैरह उन्होंने एक बार खुद ने साफ किए थे। उनके पेंदे में कालिक जम गई थी तो गांधी जी ने उनको खुद ने ही साफ किए। उनको पसंद नहीं आया कि भाई इतने काले हो गए बर्तन तो मैं खुद इनको साफ करूंगा।
उन्हें सफाई ज्यादा पसंद थी इसलिए। तो प्रश्न एक बार मैं फिर से पढ़ रही हूँ। आश्रम में गांधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। पाठ से 3 ऐसे प्रसंगों को अपने अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण हो। तो उत्तर है, जब वे बैरिस्ट्री से हजारों रुपए कमाते थे उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह सुबह खुद चक्की का आटा पीसा करते थे। और कभी मान लो आटा खत्म हो गया कहीं तो वे खुद हाथों हाथ जाके आटा पीसना स्टार्ट करते थे, मदद करते थे लोगों की। सेकंड, आश्रम में वे सब्जियां छीलने का भी काम करते थे, जो आमतौर पर नौकर चाकर ही करते हैं ऐसा काम ये। और आश्रम के नियमानुसार सभी लोगों को मिल बांट कर बर्तन साफ करने पड़ते थे। तो एक बार उन्होंने भी बर्तनों की सफाई की, बड़े बड़े भगोने वगैरह उन्होंने भी धोए। क्यों? उन्हें सफाई बहुत पसंद थी, काम एकदम अच्छे ढंग से होना चाहिए, उनको अच्छा लगता था कि बर्तन हमेशा साफ रहने चाहिए। वे खुद बर्तनों को अच्छे से चमकाते थे चांदी की तरह, लोहे के बर्तनों को भी। कौन? गांधी जी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 3, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने क्या किया? लंदन में जब उनको भोजन के लिए आमंत्रित किया गया तो गांधी जी ने क्या किया वहां पर? प्रश्न है, एक बार और दोहरा रही हूं मैं, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने क्या किया? उत्तर, प्रश्न नंबर 3 का उत्तर, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने वहां तश्तरियां धोने, सब्जियां साफ करने और अन्य छुटपुट यानी छोटे मोटे काम में छात्रों की मदद करने लगे। लंदन में जब उनको भोजन के लिए आमंत्रित किया गया, बुलाया गया उनको, तो उस समय गांधी जी ने वहां तस्तरियां धोने, सब्जियां साफ करने और अन्य छुटपुट यानी छोटे मोटे काम करने में छात्रों की मदद की। सब्जी वगैरह साफ की, उनको कटवाया होगा, धोया होगा, बर्तन भी धोए होंगे। इस तरह से उन्होंने छात्रों की मदद की। क्यों? कि वे अपना कार्य अपने आप खुद करने में विश्वास करते थे। जितना हो सके वे खुद का कार्य खुद ही करते थे, किसी को परेशान नहीं करते थे। प्रश्न 3, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने क्या किया? वापस दोहरा रही हूं मैं प्रश्न को। लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर, आंसर है, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने वहां तश्तरियां धोने, सब्जियां साफ करने और अन्य छुटपुट यानी छोटे मोटे काम करने में छात्रों की मदद की, उनकी सहायता की।
नेक्स्ट, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 4। आपकी स्क्रीन पे प्रश्न नंबर 4, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध कैसे छुड़वाया? बच्चा माँ का दूध नहीं छोड़ रहा था, बड़ा होने को था वो, तो माँ का दूध नहीं छोड़ रहा था, माँ को परेशान करता था वो, तो गांधी जी ने उसका दूध, बच्चे का दूध कैसे छुड़वाया? उत्तर है, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध छुड़वाने के लिए, पोलक कौन थी? उनके मित्र की पत्नी गांधी जी के। तो आंसर है, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध छुड़वाने के लिए वे बच्चे को मां से दूर अपने बिस्तर पर सुलाते थे। वह चारपाई के पास एक बर्तन में पानी भरकर रख लेते, जिससे क्या बच्चे को प्यास लगे तो उसे पिला दे। पानी भर के वो अपने पास रखते थे ताकि बच्चे को कभी भी रात को प्यास लगे, बच्चा रोए, उसको वो पानी पिला दे। एक पखवाड़े तक, यानी एक पखवाड़ा यानी 15 दिन का समय, एक पखवाड़े तक माँ से अलग सुलाने के बाद बच्चे ने माँ का दूध छोड़ दिया। जब बच्चा माँ से अलग होगा तो अपने आप दूध छोड़ दिया उसने। प्रश्न एक बार मैं समझा रही हूँ वापस कि पोलक, श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध छुड़वाने के लिए गांधी जी क्या करते थे कि वो अपने बिस्तर पे सुलाते थे उसको। दिन भर के काम से फ्री होके वो आते थे, मीटिंग वगैरह करके, और रात को वो अपने साथ उसको सुलाते थे। उनके बिस्तर से उठा के बच्चे को अपने पास सुला देते थे और पास में एक बर्तन में पानी भर के रखते थे ताकि बच्चे को अगर प्यास लगे तो उसको पिला सके। 15 दिन तक गांधी जी ने ऐसा कार्य किया तो बच्चे ने माँ का दूध अपने आप ही छोड़ दिया। उत्तर में एक बार फिर से दोहरा रही हूँ, प्रश्न देखते एक बार फिर से, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध कैसे छुड़वाया? उत्तर है, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध छुड़वाने के लिए वे बच्चे को मां से दूर अपने बिस्तर पर सुलाते थे। वह चारपाई के पास एक बर्तन में पानी भरकर रख लेते, बच्चे को प्यास लगे तो उसे पिला देते। एक पखवाड़े तक यानी 15 दिन तक, पखवाड़ा 15 दिन तक का समय होता है, एक पखवाड़े तक मां से अलग सुलाने के बाद बच्चे ने मां का दूध छोड़ दिया। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 5। अगला प्रश्न कौन सा है? प्रश्न नंबर 5, आश्रम में काम करने करवाने का कौन सा तरीका गांधी जी अपनाते थे? इसे पाठ पढ़कर लिखो। प्रश्न एक बार मैं फिर से दोहरा रही हूँ, आश्रम में काम करने या करवाने का कौन सा तरीका गांधी जी अपनाते थे? इसे पाठ पढ़कर लिखो। पाठ पढ़कर अपने को इसे बताना है। उत्तर है, गांधी जी अपना काम स्वयं करते थे और दूसरों से काम करवाने में सख्ती भी बरतते थे। उनकी दूसरों से काम करवाने में सख्त रहते थे, कड़क स्वभाव था उनका थोड़ा काम करवाने के मामले में। गांधी जी को काम करता देख उनके अनुयायी भी उनका अनुकरण कर कार्य करने लगते थे। गांधी जी को काम करता देख उनके अनुयायी जो उनका अनुसरण करते हैं वो भी उनका अनुकरण कर कार्य करने लगते थे। जैसे गांधी जी करते थे वो भी उनकी तरह कार्य करते थे, अनुयायी भी। इस प्रकार गांधी जी स्वयं के उदाहरण द्वारा लोगों को काम करने की प्रेरणा देते थे। इस तरह से गांधी जी क्या करते थे, खुद भी कार्य करते थे और अपने द्वारा, खुद के द्वारा उदाहरण देकर लोगों को काम करने की प्रेरणा देते थे। मैं ऐसा करता हूं, आप भी ऐसा कीजिए। प्रश्न एक बार फिर से दोहरा रहे हैं। आश्रम में काम करने या करवाने का कौन सा तरीका गांधी जी अपनाते थे? इसे पढ़कर लिखो। उत्तर है, उत्तर गांधी जी अपना काम स्वयं करते थे और दूसरों से काम करवाने में सख्ती भी बरतते थे। गांधी जी को काम करता देख उनके अनुयायी भी उनका अनुसरण कर कार्य करने लगते थे। अनुयायी जो उनके साथ साथ जो कार्य करते थे, हेल्पर, वो उनके देख के वो भी कार्य करने लगते थे। इस प्रकार गांधी जी स्वयं के उदाहरण द्वारा लोगों को काम करने की प्रेरणा देते थे। वो खुद करते थे तो दूसरे भी उनको देख के उनसे प्रेरणा लेके कार्य करते थे कि ये कर रहे हैं तो हम भी इनकी तरह करें। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है निबंध से आगे टॉपिक है, इसे पॉइंट है निबंध से आगे का छठा प्रश्न। छठा प्रश्न है प्रश्न नंबर 6, गांधी जी इतना पैदल क्यों चलते थे? पैदल चलने के क्या लाभ है, लिखो। वो गांधी जी बहुत पैदल चलते थे ना, इतना क्यों चलते थे पैदल और पैदल चलने के क्या लाभ है अपने को बताते हैं। फायदा क्या है पैदल चलने का।
अब उत्तर है आपकी स्क्रीन पे, देखो बच्चों, पैदल चलने से शरीर स्वस्थ रहता है। क्यों चलते थे वो पैदल? क्यों? क्योंकि पैदल चलने से शरीर स्वस्थ रहता है, उनका मानना था। हर एक का यही मानना होता है, जितना हो सके उतना पैदल इंसान को घूमना चाहिए। रोज पैदल चलने से शारीरिक स्फूर्ति यानी फुर्ती बनी रहती है और शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होती, व्यक्ति तरोताजा महसूस करता है। ये पैदल चलने का लाभ है। प्रश्न था, गांधी जी इतना पैदल क्यों चलते थे? पैदल चलने के क्या लाभ है, लिखो। प्रश्न ये था। उत्तर है, पैदल चलने से शरीर स्वस्थ रहता है। रोज पैदल चलने से शारीरिक फुर्ती बनी रहती है, शरीर में हमेशा फुर्ती रहती है। कोई भी व्यक्ति फटाक से कार्य कर लेता है आसानी से, अगर और शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होती, वीकनेस नहीं लगती है शरीर में। पैदल चलते हैं तो रोज व्यक्ति तरोताजा महसूस करता है, एकदम तरोताजा महसूस करता है वो। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, भाषा की बात से। हाँ, भाषा की बात, प्रश्न संख्या 1। अब प्रश्न क्या दिया गया है, ध्यान देंगे। पिसाई, पिसाते हैं ना आटा, पिसाई संज्ञा है। पीसना शब्द से ना निकाल देने पर पीस धातु रह जाती है। पीसना क्या है, क्रिया हो गई ना, इसमें से ना हटा दिया तो पीस धातु रह जाती है। पीस धातु में आई प्रत्यय जोड़ने पर पिसाई शब्द बनता है। वापस उसमें आई प्रत्यय जुड़ा तब पिसाई बना। पहले जुड़ा था ना प्रत्यय तो पीस ना हो गया, अब आई प्रत्यय जुड़ गया तो पिसाई शब्द बनता है। किसी किसी क्रिया में प्रत्यय जोड़कर उसे संज्ञा बनाने के बाद उसके रूप में बदलाव आ जाता है। प्रत्यय जोड़ने से, क्रिया में प्रत्यय जोड़ने से उसके रूप में बदलाव आता है ना, अर्थ में भी कभी कभी बदलाव आता है। जैसे ढोना से ढुलाई, बोना से बुलाई, बुलाई नहीं होगा, बोना से बुआई होगा। हाँ? यहाँ गलत प्रिंट है, बोना से बुआई। यहाँ आपके प्रिंट गलत हुआ है बच्चों, बोना से बुलाई नहीं होगा, बोना से बुआई होगा। आपकी बुक में बुआई लिखा है, ध्यान देना आप, यहाँ गलत प्रिंट हो गया है। मूल शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनने वाले शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। मूल शब्द में प्रत्यांश जुड़ता है, प्रत्यय जुड़ता है पीछे, प्रत्यय कहाँ जुड़ता है मूल शब्द में पीछे, और उपसर्ग जुड़ते हैं आगे। याद रखना आप, याद रखने योग्य बात है क्या, उपसर्ग हमेशा आगे जुड़ेंगे मूल शब्द में और प्रत्यय जुड़ेंगे पीछे।
तो मूल शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाने वाले शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। नीचे कुछ संज्ञाएं दी गई है, बताओ ये किन क्रियाओं से बनी है। संज्ञाएं अपने को दी है बुआई, सिंचाई, कताई, कटाई, रोपाई, रंगाई। हमें बताना है कि ये किन किन क्रियाओं से बनी है। जैसे बुआई है, बुआई शब्द किससे बना है? भी ऊपर आया था, बोना से बना बुआई। यहाँ आपके प्रिंट गलत है, बुलाई लिखा हुआ है, बुलाई नहीं या बुआई, बुआई होगा। हाँ, देखते हैं शब्द देखो, जैसे आंसर है संज्ञा शब्द है और क्रिया भी बनी हुई दिख रही है आपको, संज्ञा शब्द और क्रिया ध्यान से पढ़ेंगे बच्चों। बुआई, बुआई क्या है? संज्ञा शब्द। बुआई से क्रिया शब्द क्या बना? बोना। बुआई से क्रिया शब्द क्या बना? बोना। कटाई यानी काटना, क्रिया क्या हो गई? काटना। सिंचाई, सिंचाई से सींचना। रोपाई, रोपाई संज्ञा शब्द है, इससे बना रोपना। रोपना क्या है? क्रिया। कताई, कताई संज्ञा शब्द है, कताई से क्रिया बन गई काटना। रंगाई, रंगाई क्या है? संज्ञा शब्द। रंगाई से क्या बन गया? रंगना। संज्ञा से क्रिया शब्द बने, बुआई से बोना, कटाई से काटना, सिंचाई से सींचना, रोपाई से रोपना, कताई से काटना, क्या कताई? सूत काटना, वही। रंगाई से रंगना। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हर काम धंधे के क्षेत्र की अपनी कुछ अलग भाषा होती है, अलग भाषा और शब्द भंडार होते हैं। प्रश्न क्या है? हर काम धंधे के क्षेत्र की अपनी कुछ अलग भाषा और शब्द भंडार होते हैं। ऊपर लिखे शब्दों का संबंध दो अलग अलग कामों से है। पहचानो कि दिए गए शब्दों के संबंध किन किन कामों से है। तो अपन देखते हैं ऊपर दिए गए शब्द किन किन कामों से। ये अभी आए थे ना शब्द, वही है।
तो दिए गए शब्द कृषि या कपड़े से संबंधित है। अपन ने अभी देखा ना बच्चों, कृषि या कपड़े से कैसे बुआई, बुआई कपड़े से संबंधित काम है, बोना नहीं, वो कृषि से संबंधित बोना। कटाई काटना कृषि से संबंधित है, फसलों की कटाई होती है ना। सींचना क्या है, फसलों से संबंधित है, ये भी कृषि से संबंधित। रोपना कृषि से संबंधित। काटना क्या है, ये कपड़े से संबंधित कार्य है। रंगना ये भी कपड़े से संबंधित है, कपड़े को रंगते हैं ना, सूत रंगना, वही। तो आंसर इन शब्दों को देख के आंसर देना था इस प्रश्न का, ख प्रश्न का। हर काम धंधे के, ये प्रश्न है ख, हर काम धंधे के क्षेत्र की अपनी कुछ अलग भाषा और शब्द भंडार होते हैं। ऊपर लिखे शब्दों का संबंध दो अलग अलग कामों से है। भी अपन ने देखे ना शब्द, संज्ञा और क्रिया वाले शब्द, उनके बारे में बताया गया। ऊपर लिखे शब्दों का संबंध दो अलग अलग कामों से है। पहचानो कि दिए गए शब्दों के संबंध किन किन कामों से है, ये बताना है अपन को, इनके संबंध किन कामों से है वो। तो दिए गए आंसर क्या है, दिए गए शब्द कृषि यानी खेती तथा कपड़े से संबंधित है। दिए गए शब्द कृषि तथा कपड़े से संबंधित है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 2, इसका क, तुमने कपड़े को सीलते हुए देखा होगा। कपड़े को तुमने सीलते हुए देखा, कपड़ों को तुमने सीलते हुए देखा होगा। नीचे इस काम से जुड़े कुछ शब्द दिए गए हैं। किस काम से? कपड़े सीलते हुए देखा होगा, तो उस काम से कुछ जुड़े हुए कुछ ऐसे शब्द दिए गए हैं। आसपास के बड़ों से या दर्जी से इन शब्दों के बारे में पूछो और इन शब्दों को कुछ वाक्यों में समझाओ। अब आसपास के दर्जी से पूछें, कुछ तो अपने घर वालों को भी नॉलेज होती है, मम्मी भी बता सकती है तो हाँ, नहीं आए आपको नॉलेज नहीं हो तो आप आसपास के दर्जी से भी पूछ सकते हो। हाँ, नहीं तो मम्मी बता देगी, मम्मी को पता है सब, मम्मी को इतनी तो नॉलेज होती है हर एक की मम्मी को। हाँ, तो देखो क्या आसपास के बड़ों से या दर्जी से इन शब्दों के बारे में पूछो और इन शब्दों को कुछ वाक्यों में समझाओ। शब्दों के बारे में पूछना और वाक्यों में समझाना है। शब्द क्या थे? तुरपाई, बखिया, कच्ची, सिलाई, चोर, सिलाई, क्या है? हाँ, अब शब्द से अपन वाक्य बनाएंगे तब अपन अपना आप समझ जाएंगे क्या है ये। फर्स्ट पहला शब्द है तुरपाई। तुरपाई वाक्य बना क्या? कपड़े में तुरपाई कर दो, कपड़े में तुरपाई कर दो।
ओटन करते हैं ना उसको, वो कपड़े को ओट के और उसको बारीक बारीक टाका लगाते हैं, दिखता नहीं है सब, बिल्कुल बारीक टाका लगता है, वो तुरपाई। सेकेंड, बखिया, रुमाल में बखिया लगा दो। बखिया ये भी कोई सिलाई से संबंधित कार्य ही है। अगला, कच्ची सिलाई, पहले कपड़े में कच्ची सिलाई कर दो। मोटी मोटी जो सिलाई करते हैं मशीन से, कच्ची सिलाई, या फिर हाथ से भी बड़ा बड़ा टांका लो, वो कच्ची सिलाई है। चोर सिलाई, इस पैंट में चोर सिलाई करना है। चोर सिलाई को ऐसी जेब होगी, ऐसी सिलाई का कोई नाम है, ये भी चोर सिलाई बारीकी से की जाती होगी, पता ही नहीं चले, दिखाई नहीं दे ऐसी सिलाई। वाक्य एक बार फिर से दोहरा रही हूं मैं, शब्दों से बने वाक्य। तुरपाई, कपड़े में तुरपाई कर दो। अगला है बखिया, रुमाल में बखिया लगा दो। अगला शब्द कच्ची सिलाई, पहले कपड़े में कच्ची सिलाई कर दो। चोर सिलाई वाक्य है, इससे बना इस पैंट में चोर सिलाई करना। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 3। प्रश्न संख्या 3 क्या है? नीचे लिखे गए शब्द पाठ से लिए गए हैं, इन्हें पाठ में खोज कर बताओ कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग। इतना तो हमें नॉलेज होगा थोड़ा, देखते हैं अपन, बच्चे तो जानते हैं, मैं तो बहुत अच्छे से जानती हूँ, आपको भी थोड़ा नॉलेज होगा। पुल्लिंग कौन सा शब्द है और स्त्रीलिंग बोलने से ही पता चल जाता है। पुल्लिंग जैसे देखो पतीला, वाक्य बनाने से भी पता चलता है, पतीला, पतीला पुल्लिंग शब्द है। जैसे यह पतीला रसोई में रखा था, रखा था, रखा क्यों आया, रखी क्यों नहीं आया, वो पुल्लिंग है। वाक्य से पता चलता है ना, पुल्लिंग है, रखा आया। अगर स्त्रीलिंग होता तो रखी आता, वह पतीला रसोई में रखी है, ये तो वाक्य में मैच नहीं हो रहा है। वाक्य बनाने से पता चल जाता है कि शब्द पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। पतीला पुल्लिंग शब्द है। स्त्रीलिंग शब्द कौन कौन से देखो, कालिक, कालिक लग गई, गई क्यों आया, गया क्यों नहीं आया, कालिक स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए। भराई, चक्की, रोशनी, रोशनी पड़ी, स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए रोशनी पड़ा क्यों नहीं है।
क्यों? क्योंकि स्त्रीलिंग शब्द है। जेल, जेल स्त्रीलिंग शब्द है। सेवा, मैंने उनकी सेवा की, की क्यों आया, किया क्यों नहीं आया? कि इसलिए आया कि स्त्रीलिंग शब्द है, ई की मात्रा आती है लास्ट में, कि सेवा स्त्रीलिंग शब्द। वापस पुनः देखेंगे, पुल्लिंग शब्द है पतीला, स्त्रीलिंग शब्द है कालिक, भराई, चक्की, रोशनी, जेल, सेवा। एक बार बच्चों वापस क्वेश्चन आंसर पढ़ते हैं अपन, पढ़ ही लिए होंगे आपने अच्छे से, देख लीजिए आपको कौन कौन से प्रश्न नोटबुक में करने हैं, ध्यान देना आप। प्रश्न 1 नोटबुक में करना है आपको, प्रश्न संख्या 2 ये भी नोटबुक में होगा, 3, 4, 5 और 6। 1 से 6, प्रश्न संख्या 1 से 6 आपको नोटबुक में करने हैं, ये बुक में फिल करना है। अगला प्रश्न जो भी आया अभी ये प्रश्न नंबर 1 का क बुक में फिल होगा, ये भी ये आपको नोटबुक में करना है। प्रश्न संख्या 2, प्रश्न संख्या 3 ये भी नोटबुक में करना है। तो बच्चों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अगली क्लास में, तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।